कोरोना संकट पर पीएम मोदी की अपील, नौ अप्रैल को रात नौ बजे घर की लाइट बंद कर बालकनी में आकर नौ मिनट तक जलाएं दिया, मोमबत्ती या मोबाइल की फ्लैश लाइट।
मैं फिर कहूंगा, मोमबत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लैश लाइट पांच अप्रैल को रात को नौ बजे नौ मिनट तक जरूर जलाएं।
पीएम मोदी ने दी हिदायत, दिया जलाते वक्त सोशल डिस्टेंसिंग की लक्ष्मण रेखा ना तोड़े, कोरोना से जीतने का यही है रामबाण इलाज। पीएम मोदी ने कहा, इस अंधकारमय कोरोना संकट को पराजित करने के लिए प्रकाश के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना होगा। पीएम मोदी ने कहा, कोरोना संकट पर हमें एक सौ तीस करोड़ की महाशक्ति को जागृत करना होगा, उन्हें ये भरोसा दिलाना होगा कि हम में से कोई अकेला नहीं है। पीएम मोदी ने बाईस मार्च जनता कर्फ्यू की दिलाई याद, कहा कई देश आज जनता कर्फ्यू पर घंटी या फिर थाली बजाने के कार्यक्रम को दोहरा रहे हैं। पीएम मोदी ने कहा, कोरोना संकट से सबसे ज्यादा प्रभावित हमारे गरीब भाई बहन हैं, उन्हें दिखानी होगी आशा की किरण। पीएम मोदी ने कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर की बात, लॉकडाउन के हालात को लेकर चर्चा। पीएम ने कोरोना से लड़ने में राज्यों को दिया हर मुमकिन मदद का भरोसा, कहा पूरे देश में एकजुट होने की जरूरत। मरकज मामले के बाद राज्यों के मुख्यमंत्रियों से पीएम की अपील, सोशल डिस्टेंसिंग और जागरूकता के लिए धर्म गुरुओं का ले सहयोग।
देश में कुल दो हज़ार तीन सौ एक लोग कोरोना वायरस से पीड़ित, एक सौ छप्पन लोगों की हो चुकी है मौत। देश भर में एक सौ सत्तावन लोगों ने जीती कोरोना से जंग, कोरोना पॉजिटिव होने के बाद हुए स्वस्थ। दिल्ली सरकार के दिल्ली स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट के दो नर्सिंग ऑफिसर कोरोना पॉजिटिव, अस्पताल के कुल उन्नीस लोगों का कराया गया था कोरोना टेस्ट। दो दिन पहले ही इसी अस्पताल के एक डॉक्टर में हुई थी कोरोना वायरस की पुष्टि, नर्सिंग ऑफिसर के संपर्क में आए लोगों की बनाई जा रही है लिस्ट। दिल्ली में Nizamuddin Markaz से मौलाना साद ने Tablighi Jamaat के लिए जारी किया ऑडियो संदेश, कहा गया निजामुद्दीन से जो साथी गए हैं वो अपना चेकअप खुद करा लें और हुकूमत का साथ दें। कोरोना संकट पर लॉकडाउन के बीच सीएम योगी ने रिलीज की ऑनलाइन पेंशन, पेंशन धारकों से की बात। मौलाना अरशद मदनी ने की अपील, कोरोना संकट के बीच घर पर पढ़ें जुमे की नमाज, कहा बिना मस्जिद आए पांच लोगों के साथ घर पर जुमे की नमाज पढ़ने में कोई हर्ज नहीं। हाथरस में लोगों ने कोरोना संकट के बीच ड्यूटी पर मुस्तैद पुलिसकर्मियों का किया स्वागत, फूल बरसाए। जम्मू कश्मीर में पिछले चौबीस घंटे में बढ़े कोरोना के पांच मरीज। इस बीच श्रीनगर के सीडी हॉस्पिटल से अच्छी खबर, क्वारंटीन किए गए मरीजों की सुधर रही है सेहत। नागपुर महानगर पालिका ने शहर में शुरू किए दस अस्थायी सब्जी मार्केट, पुलिस सिखा रही है सोशल डिस्टेंसिंग का पाठ।
मुंबई के भाईखला सब्जी मंडी में सोशल डिस्टेंसिंग से बेपरवाह दिखे तमाम लोग। महाराष्ट्र में कोरोना का सबसे ज्यादा कहर। लॉकडाउन के बीच पुंछ में जरूरतमंदों के लिए आगे आए सेना के जवान, डोर टू डोर जाकर बांटा राशन। लॉकडाउन के बीच रांची से साइकिल से गोपालगंज निकला एक मजदूर, रास्ते में पुलिसकर्मियों ने खाने पीने का सामान देकर की मदद। सासाराम में लॉकडाउन के दौरान पुलिस बनी मददगार, जरूरतमंदों को मुहैया कराया खाना। कोरोना संकट और लॉकडाउन के किसान हुए परेशान। नासिक में किसान ने बिक्री न होने से दो एकड़ अंगूर की फसल की नष्ट, दो सौ सत्तर क्विंटल अंगूर बर्बाद। असदुद्दीन ओवैसी ने Tablighi Jamaat में शामिल लोगों की कोरोना वायरस से मौत पर दिया विवादित बयान, मृतकों को बताया शहीद। बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने ट्वीट किया ओवैसी के बयान का वीडियो।
देखिए, उलमा इकराम ने फरमा दिया कि जो मुसलमान हजरात की मौत होती है इसमें ये शहीद शहीद कहलाते हैं,
जी जी, बहुत बड़ी बात है, शहीद का दर्जा है।
शहीद कहलाते हैं बिल्कुल। क्यों?
धनबाद में पुलिस मानव श्रृंखला बनाकर प्लेकार्ड के जरिए दिया गया कोरोना के खिलाफ संदेश, सोशल डिस्टेंसिंग का रखा ध्यान। मुजफ्फरपुर में डी एम ने किया साफ, लॉकडाउन के दौरान कृषि कार्य पर पाबंदी नहीं, फसल की कटाई थी छूट। कोरोना पर लॉकडाउन के बीच बद्रीनाथ यात्रा की तैयारियों में पंद्रह दिन की देरी, एक अप्रैल को जाने वाला जत्था अब पंद्रह अप्रैल को होगा रवाना, तीस अप्रैल को खुलने हैं कपाट।
देश में लगातार बढ़ रही है कोरोना संक्रमण की संख्या, दो हजार उनहत्तर पर पहुंची पीड़ितों की तादाद। कोरोना से अब तक तिरपन लोगों की मौत, पूरी तरह ठीक होकर घर लौटे करीब डेढ़ सौ लोग। पिछले चौबीस घंटे में सामने आए कोरोना के तीन सौ अट्ठाईस नए मामले। महाराष्ट्र में आज इक्यासी लोगों में बीमारी की पुष्टि। दिल्ली में भी बढ़ रहा है कोरोना के मरीजों का आंकड़ा, दो सौ तिरानवे लोगों में वायरस का संक्रमण, मरकज के एक सौ बयासी लोग शामिल। मध्य प्रदेश में कोरोना वायरस की चपेट में एक सौ सात लोग, इंदौर में बयासी मामले। गाजियाबाद के आइसोलेशन वार्ड में रखे गई जमातियों के खिलाफ अस्पताल ने दर्ज कराया केस, अश्लील हरकतें करने का आरोप। छह जमातियों को ले जाया गया था अस्पताल, इनमें से एक की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव, सबको भेजा गया दूसरे अस्पताल। मेरठ में पांच और लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव, चार लोग जमात से जुड़े। मुजफ्फरनगर में लॉकडाउन के दौरान पुलिस टीम पर भीड़ ने हमला कर दिया, एक सब इंस्पेक्टर और दो कांस्टेबल घायल। देवरिया में दिल्ली से लौटे एक युवक को आइसोलेशन में जाने से किया इनकार, पुलिस ने प्राइमरी स्कूल में जबरदस्ती रखवाया।
मुंबई धारावी से आया दूसरा पॉजिटिव केस, एक डॉक्टर आए कोरोना की चपेट में। उत्तर प्रदेश में कोरोना के एक सौ छब्बीस मामले, सबसे ज्यादा अड़तालीस बीमार नोएडा में। लखनऊ में दस लोग कोरोना की चपेट में, गाजियाबाद में कोरोना के नौ मरीज। तमिलनाडु में तीन सौ के पार पहुंचा कोरोना मरीजों का आंकड़ा, तीन सौ नौ में से दो सौ चौसठ केस का Tablighi Jamaat से ताल्लुक। देश के सबसे बड़े अस्पताल एम्स में भी घुसा कोरोना का वायरस, एक सीनियर डॉक्टर में बीमारी की पुष्टि, गर्भवती पत्नी की रिपोर्ट भी पॉजिटिव। बिहार के गोपालगंज में एक शख्स कोरोना पॉजिटिव, शहर में सैनिटाइजर का छिड़काव। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कोरोना पॉजिटिव का पहला केस, संपर्क में आने वाले लोगों की लिस्ट बना रही पुलिस। मरकज से गाजीपुर आए मौलाना में मिला कोरोना वायरस, सत्ताईस लोगों की हुई जांच। बिहार के गया में एक और महिला मरीज की जांच रिपोर्ट आई पॉजिटिव, गया में कोरोना के अब तक तीन मरीज। गया के पहाड़पुर में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने से आसपास के गांव में दहशत, बाहरी लोगों पर लगी रोक।
जोधपुर में एक महिला की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव, पुलिस ने पूरे इलाके में लगाया कर्फ्यू। हिमाचल के ऊना में दिल्ली से लौटे तीन लोग कोरोना पॉजिटिव, Tablighi Jamaat में हुए थे शामिल। तीनों के घर के आसपास के इलाके को किया गया सील, पूरे जिले में लगाया गया कर्फ्यू। वाराणसी में जमातियों की धरपकड़, छह पर एफ I R. पच्चीस लोग भेजे गए आइसोलेशन में, उनतीस मार्च को आए थे वाराणसी। Tablighi Jamaat से जुड़े दो लोगों की दिल्ली में मौत, देश भर में पहचान के बाद कराए जा रहे हैं जमातियों के टेस्ट। अब तक फरार है जमात का चीफ मौलाना साद, वकील ने कहा पुलिस के समन का जल्द देंगे जवाब। मौलाना साद की फरारी पर वकील ने दी सफाई, दिल्ली सरकार और पुलिस पर उठाए सवाल।
उनके मुताबिक कि हमने या मरकज़ ने लॉफुल ऑर्डर्स को डिफाई किया, जो कि अपने आप में गलत है। हमारे पास पूरे सबूत हैं, कोई हमने ऑर्डर को।
कोरोना संक्रमण से जमातियों का कनेक्शन सामने आने के बाद नरम पड़े मौलाना साद के सुर, वीडियो संदेश में दी सरकार के आदेशों की पालन की नसीहत।
दिल्ली के निजामुद्दीन Tablighi Jamaat में शामिल होकर शाहजहांपुर पहुंचे आठ लोगों के खिलाफ केस, जानकारी छिपाने और जांच में सहयोग न करने का आरोप। आजमगढ़ में मरकज निजामुद्दीन से लौटे एक संदिग्ध केस सदर अस्पताल पहुंचते ही मचा हड़कंप, मरीज और उसके परिजन अस्पताल छोड़कर भागने लगे। अलीगढ़ में मस्जिद के सामूहिक नमाज की खबर मिलने पर पहुंची पुलिस टीम, लोगों ने किया पथराव, तीन लोग हिरासत में। यूपी के मऊ में एक सौ चौदह जमातियों पर उन्हें रखने वाले अट्ठाईस लोगों पर केस दर्ज, जमातियों को एक स्कूल में रखा गया। मरकज से लौटे तेरह लोगों को लिया गया हिरासत में, पुलिस ने एक स्कूल में किया क्वारंटीन। फिरोजाबाद में अट्ठाईस जमाती मिलने से मचा हड़कंप, तीन इलाकों को सील करने के आदेश। Tablighi Jamaat में शामिल दस लोग लौटे पाली, सभी स्वस्थ लेकिन रखा गया आइसोलेशन में। पंजाब के कपूरथला में दिल्ली के मरकज से लौटे सात लोग और मुंबई से आए हैं चौदह लोग, प्रशासन ने सबको घर में किया आइसोलेट। हरदोई में जमात से लौटे चौदह लोगों पर केस, जानकारी छुपाने का आरोप। निजामुद्दीन से जौनपुर आए दो लोगों में कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव, एक बांग्लादेशी है, दूसरा उनका गाइड।
निजामुद्दीन के मरकज से निकाले गए हर शख्स का डॉजियर तैयार करने की कवायद शुरू। पिछले तीन महीने की यात्राओं का निकाला जाएगा ब्यौरा। Tablighi Jamaat में आए करीब नौ सौ विदेशियों पर सख्ती, सरकार ने रद्द किया वीजा। शाहीन बाग तक पहुंचा Tablighi Jamaat का कनेक्शन, धरने में शामिल हुआ था एक जमाती। दिल्ली के वजीराबाद की मस्जिद में छिपकर रह रहे थे बारह विदेशी समेत पंद्रह लोग, Tablighi Jamaat में हुए थे शामिल। कानपुर में आठ विदेशियों पर एफ I R दर्ज, दिल्ली के जमात में हुए थे शामिल, पुलिस ने भेजा अस्पताल। पश्चिम बंगाल के मालदा में रिश्तेदार से मिलने आया शख्स लॉकडाउन में फंसा, नाव पर आसरा, गांव वाले देते दिखे खाना। आगरा के एक डॉक्टर और उनके बेटे को कोरोना, गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में चल रहा है इलाज। प्रशासन ने आगरा में डॉक्टर के अस्पताल को किया सील, नए मरीजों की भर्ती पर रोक। सूत्रों के मुताबिक डॉक्टर के संपर्क में रहने वाले दूसरे चिकित्सकों में खलबली। आगरा में अब तक कोरोना के बारह मरीज। आगरा में कारोबारी के घर पर पुलिस और ड्रग विभाग की टीम का छापा, अठारह सौ लीटर सैनिटाइजर जब्त।
हाथरस में आइसोलेशन कैंप से भागे पैंतीस लोग पकड़े गए, मजदूरी करने के लिए गए थे वहां। महाराजगंज में कोरोना वायरस को लेकर भारत नेपाल के अधिकारियों में हुई थी बैठक, सुझावों का आदान प्रदान। प्रयागराज में लॉकडाउन में फंसे सैकड़ों मजदूर हो रहे हैं परेशान, खाने की बढ़ी परेशानी। पंजाब के मुक्तसर में जान जोखिम में डालकर काम कर रहे सफाई कर्मचारियों का सम्मान, बरसाए गए फूल। फिरोजाबाद में लॉकडाउन सफल बनाने के लिए किन्नर उतरे सड़क पर, नियम तोड़ने वालों को गुलाब देकर समझाया। यू पी के लखीमपुर खीरी में लॉकडाउन के दौरान नियमों की उड़ी धज्जियां, गरीबों को लंच का पैकेट बांटने के दौरान बेकाबू हुई भीड़। बिहार के मोतिहारी में तीन महीने का राशन नहीं मिलने से लोगों में गुस्सा, राशन डीलर का घेराव। बिहार के मुजफ्फरपुर में लॉकडाउन के दौरान बाहर निकले लड़कों को पुलिस ने कराई उठक बैठक। कोरोना के चलते मुरादाबाद में स्कूल कॉलेज बनाए गए दस शेल्टर होम, अब तक चार शेल्टर होम, एक सौ सत्तानवे लोग वहां हैं मौजूद। उधम सिंह नगर में सात फेरे के बाद थाने पहुंचे दूल्हा दुल्हन, धारा एक सौ चवालीस के तहत किया गया अंदर।
उस्मानाबाद जिले में सामने आए कोरोना के पॉजिटिव केस, एक दिल्ली से और दूसरा मुंबई से पहुंचा था अपने गांव। यू पी के शामली में किन्नर बने गरीबों के मददगार, लॉकडाउन में बांट रहे हैं राशन। हैदराबाद में कोरोना को लेकर जागरूकता फैलाने की कोशिश, एक समाज सेवी ने कोरोना राक्षस का रूप बनाया। बद्रीनाथ में फिर शुरू हुई बर्फबारी, ऊंचाई वाले इलाकों में गिरा तापमान। लगातार दो दिन से गिर रही है बर्फ, शून्य से नीचे लुढ़का पारा। लैटिन अमेरिकी देश पेरू में कोरोना की वजह से सैंतालीस से ज्यादा लोगों की मौत, तेरह सौ से ज्यादा लोगों में संक्रमण, पूरे देश में इमरजेंसी का ऐलान। कई फैक्ट्रीज का चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने किया दौरा, अर्थव्यवस्था की मजबूती का दिया संदेश। कोरोना संकट के बीच चिली की एक कंपनी की अनूठी पहल, तांबे से तैयार किया बार बार इस्तेमाल होने वाला फेस मास्क। लॉकडाउन के दौरान मैनचेस्टर में बच्चों का मनोरंजन कर रहे हैं स्पाइडरमैन। कसरत के दौरान स्पाइडरमैन के ड्रेस में नजर आते हैं दो युवक। अमेरिका के इराऊ में कैमरे में कैद हुए भूकंप के झटके, रिक्टर स्केल पर छह दशमलव तीन मापी गई तीव्रता।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।